ranochidiya ने अपना पहला ही अंडा दिया था, तब से वह बहुत बीमार रहने लगी थी। उसे बहुत ही कमजोरी महसूस हो रही थी। तब ranochidiya ने अपने पति से कहा, टुन्नू जी, मैं बहुत कमजोरी महसूस कर रही हूँ। कबूतर डॉक्टर ने कहा है कि मुझे कुछ दिनों तक घोंसले में ही रहना चाहिए।
ठीक है रानो, आज से दाना भी मैं ले आया करूँगा और पानी भी।
टुन्नू जी, वो मुझे कबूतर डॉक्टर के पास से दवा ले आनी थी, लेकिन दवा लाने के लिए मेरे पास एक भी दाने नहीं है। अगर आप किसी तरह दाने का व्यवस्था कर देते तो मैं दवा ले आती।
ठीक है रानो, मैं कुछ व्यवस्था करता हूँ।
इतना कहकर टुन्नू अपने घर से निकल जाता है। रास्ते में उसे गोरी कौवी मिलती है। गोरी कौवी टुन्नू से बोलती है, अरे टुन्नू, मैंने सुना है तुम्हारी पत्नी अब बीमार रहने लगी है।
हाँ गौरी, अब वह दाना भी नहीं ला सकती, वह घोंसले में ही आराम कर रही है।
एक बीमार चिड़िया को तुम कैसे संभाल पाओगे? अगर मेरी मानो तो तुम चुपचाप किसी दूसरी चिड़िया से शादी कर लो।
उससे क्या होगा, और मेरा अंडा भी तो है।
टुन्नू, इस अंडे वंडे को छोड़ो और जाओ खुशियों भरा जीवन जियो। तुम क्यों दुखों में अपना जीवन फंसा रहे हो? एक पीपल के पेड़ पर चिड़िया बैठी हुई है और वह बहुत ही खूबसूरत है और जवान भी। वह किसी चिड़ा की तलाश में है। फिर क्या था, टुन्नू चिड़िया उड़ते उड़ते उस पीपल के पेड़ के पास पहुंच जाता है और वह सुंदर चिड़िया को देखकर सब कुछ भूल जाता है, अपनी पत्नी, अपना घर परिवार और अपना अंडा भी, और सब कुछ भुलाकर वह अजनबी चिड़िया के साथ जंगल के दूसरी तरफ चला जाता है। शाम तक ranochidiya उसका इंतजार करती है, मगर कोई नहीं आता। ranochidiya बहुत भूखी थी, मगर भोजन लाने के लिए कमजोरी के कारण वह ज्यादा दूर नहीं जा सकती थी। ranochidiya अपने मन में सोचते हुए बोली, टुन्नू जी अभी तक नहीं आए, इतना समय हो गया, मेरा जी तो अब बहुत घबरा रहा है, न जाने क्या बात हो गई। जैसे तैसे रात गुजर जाती है और अगले दिन सुबह सुबह ही गोरी कौवी और कालू कौवा ranochidiya के घर आते हैं। फिर कालू कौवा ranochidiya को आवाज लगाता है,
अरे ranochidiya, जल्दी बाहर आओ।
फिर ranochidiya बाहर आती है। अरे ranochidiya, तुम्हारा पति ये जंगल छोड़कर कहीं और चला गया है और उसने किसी दूसरी चिड़िया से शादी कर ली है। गोरी कौवी ने इतना कहा ही था कि तभी कालू कौवा बोला, और हाँ ranochidiya, उसने ये घर हमें बेच दिया है, तो तुम जल्दी से ये घर खाली कर दो। कालू और गौरी की बातें सुनने के बाद ranochidiya का शरीर कांपने लगता है और वो कांपते हुए आवाज में बोलती है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मेरा पति मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकता।
तो क्या हम झूठ बोल रहे हैं? तुम चुपचाप अपना सामान लेकर यहाँ से निकल जाओ, वरना हम तुम्हारे अंडे उठाकर बाहर फेंक देंगे।
डरते हुए चिड़िया अपने घर में जाती है और अपना घोंसला और अंडा उठाकर वहाँ से निकल जाती है। फिर गोरी कवि कालू कौवे से हंसते हुए बोली, हा हा हा, कालू जी, हमें बसा बसाया घर मिल गया और ranochidiya का बसा बसाया घर उजड़ गया।
हाँ गौरी, तुम तो मुझसे भी दो कदम आगे हो।
इधर ranochidiya अपना घोंसला और अंडा लेकर जंगल की दूसरी तरफ चली जाती है। टुन्नू की नई पत्नी उससे बोली, टुन्नू जी, आपको ये घर कैसा लगा? ये घर मेरी माँ ने बनाया था।
बहुत सुंदर है, लेकिन तुम चिंता मत करना, मैं ध्यान से अपना काम करूँगा और इस घर में कभी भी दाना पानी की कोई कमी नहीं होगी।
टुन्नू की बात सुनकर उसकी नई पत्नी बोली, अब ऐसा ना हो कि मैं भी अंडे दूं और तुम किसी और चिड़िया के साथ भाग जाओ। अपनी नई पत्नी की बात सुनकर टुन्नू हंसते हुए बोला,
अरे नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं मेरी पत्नी का बहुत ख्याल रखता था, लेकिन अब मेरे बस में कुछ नहीं रहा, क्योंकि वो बहुत बीमार रहने लगी थी। मैं उसको संभालता या घर को।
अच्छा ये सब छोड़ो, आज के बाद ना ही तुम उस चिड़िया का नाम लेना और ना ही उन अंडों के बारे में कभी सोचना। ऐसे टुन्नू चिड़ा अपनी नई जिंदगी में बहुत ही मगन हो जाता है और वो अपनी पुरानी सारी यादों को भुला देता है। ranochidiya जंगल में जा रही होती है कि तभी वह देखती है कि एक किसान अपने खेत में मटर की खेती कर रहा है। तब ranochidiya उसके पास जाती है और उसे बोलती है, तोते भैया, मेरा कोई भी घर नहीं है और मेरा अंडा अभी-अभी निकला है। आप मुझे कृपा करके मेरा घोंसला इस पेड़ पे रखने की इजाजत दे दो।
अरे चिड़िया, तुम कहाँ से आई हो?
मैं सुंदरवन के जंगल से आई हूँ।
वह सामने वाला घर देख रही हो, वह मेरा ही है। अगर तुम चाहो तो मेरे साथ उस घर में रह सकती हो।
तोते की बात सुनकर ranochidiya मान जाती है और तोते के साथ उसके घर में रहने लगती है। फिर कुछ ही दिनों बाद ranochidiya के अंडे से एक बहुत ही सुंदर बेटा निकलता है। इधर तोता अपने खेत में मटर इकट्ठे कर रहा था। तभी ranochidiya ने तोते से बोला, तोते भैया, मेरे अंडों से बहुत ही सुंदर बच्चा निकल आया है। दूर से ही चिड़िया तोते को बताती है। तोते ने चिड़िया की बहुत मदद की थी। वह कुछ दिनों तक चिड़िया को दाने भी लाकर देता था। उसने उसकी मुश्किल समय में उसकी बहुत मदद की थी। तोते भैया, मैं आपका एहसान कभी नहीं भूल सकती। आपने मेरे मुश्किल वक्त में मेरा बहुत साथ दिया है। अगर हम किसी के मुश्किल समय में उसका साथ देते हैं तो वह कल को हमारे मुश्किल समय में भी हमारा साथ देगा। कुछ ही दिनों में कुक्कू ने उड़ान भरना सीख लिया था। वह अपने घर के आसपास ही उड़ान भर रहा था। कुक्कू बेटा, आप थक जाओगे, इधर आ जाओ, बहुत उड़ान भर लिया आपने। मम्मा, मुझे थोड़ा देर और उड़ने दो ना, बहुत मजा आ रहा है। दिन हमेशा एक जैसा ही नहीं रहता है, दुख आता है तो चला भी जाता है, मगर ये भी सच है कि जैसा करोगे वैसा ही भरोगे। टुन्नू को दो दिन से खांसी थी। कबूतर डॉक्टर उसे दवा देने आता है। कबूतर डॉक्टर से टुन्नू की नई पत्नी बोली, कबूतर डॉक्टर, मैंने तो इन्हें सारी दवा दे दी है, लेकिन खांसी है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही।
देखो चिड़िया, मैं तुमसे कुछ छिपाना नहीं चाहता। तुम्हारे पति को टीबी हो गया है और यह एक मरीज से दूसरे मरीज को हो जाता है, इसलिए तुम इसका बर्तन अलग कर दो और तुम अपना ख्याल रखना।
कबूतर डॉक्टर इतना कहकर वहाँ से चला जाता है।
यह डॉक्टर झूठ बोल रहा है, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं कुछ ही दिनों में बिल्कुल ठीक हो जाऊंगा।
मगर पति जी, कबूतर डॉक्टर मुझसे झूठ क्यों बोलेंगे? तुम ऐसा करो, मेरा एक घोंसला है बेरी के पेड़ पर, तुम थोड़े दिनों के लिए वहाँ पर रह लो।
मगर अकेले मैं वहाँ पर कैसे रहूँगा?
आप बात को समझिए, आप बीमार हैं, अगर आप यहाँ पर रहेंगे तो मुझे भी टीबी हो जाएगी। टुन्नू की नई पत्नी उसे बेरी के पेड़ पर छोड़ आती है। तुम चिंता बिल्कुल भी मत करना, मैं तुम्हें दाना पानी दे आया करूँगी। अब मैं चलती हूँ, मैं बहुत थक गई हूँ। टुन्नू चिड़ा अपनी नई पत्नी को जाता हुआ देख रहा था, लेकिन वह बेबस था, वह क्या कर सकता था। ऐसे ही दो दिन गुजर जाते हैं, मगर दाना देने के लिए कोई भी नहीं आता। टुन्नू बीमारी हालत में था और उसे अपने पुराने दिन याद आते हैं कि उसने अपनी पत्नी के साथ क्या किया था।
मेरे साथ ऐसा ही होना चाहिए था, जो मैंने अपनी पत्नी और अंडे के साथ किया था, मुझे यही सजा मिलनी चाहिए।
चिड़िया तोते के साथ मटर के खेत में काम करती। उसने अपने मेहनत से अपना एक अलग ही घर बना लिया था। अरे चिड़िया बहन, तुम्हें नए घर की बधाई हो। तोते की बात सुनकर ranochidiya बोली, तोते भैया, ये सब आपकी वजह से है। अगर आपने मुझे आश्रय ना दिया होता जब मैं बीमार थी तो ये सब कुछ नहीं हो पाता। रानो तोते से बात कर ही रही होती है कि तभी वहाँ पर उसका बेटा कुक्कू आता है। मम्मा, मैं जंगल में घूमने जा रहा हूँ। कुक्कू उड़ता हुआ जंगल में जा रहा था कि तभी उसे कोई आवाज़ सुनाई देती है। वह उस आवाज़ की तरफ चला जाता है। जी अंकल, बताइए मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ?
बेटा, मैं दो दिनों से प्यासा हूँ, मैं प्यास से मर रहा हूँ, तुम मुझे थोड़ा पानी लाकर दे दो।
कुक्कू अपनी माँ की तरह ही दयालु था। वह नदी पर जाता है और वहाँ से दाना पानी ले आता है। लो अंकल, आप ये पानी पी लो और साथ में ये दाना भी खा लो।
अरे बेटा, बहुत ही भाग्यशाली होंगे वो माँ बाप जिनके तुम बेटे हो। जीते रहो बेटा।
अच्छा अंकल, मैं चलता हूँ, मेरी माँ मेरा इंतजार कर रही होगी। कुक्कू जब घर पहुँचता है तब ranochidiya उससे बोलती है, अरे कुक्कू बेटा, कहाँ चले गए थे? तुम्हें इतना देर कहाँ लग गया? मम्मा, कोई अंकल मुश्किल में थे तो मैंने उनकी मदद की। मैंने उन्हें नदी से पानी और दाना लाकर दिया।
ये तो बहुत अच्छी बात है बेटा, तुम ऐसे ही लोगों की मदद करते रहना। फिर उस दिन के बाद से कुक्कू हर रोज बेरी के पेड़ पर जाता और अंकल को दाना पानी खिलाता। ना ही कुक्कू जानता कि वह पक्षी उसका पिता है और ना ही टुन्नू जानता था कि वह उसका बेटा है। कुक्कू टुन्नू से बोला, अंकल आपने दाना पानी खा लिया है तो मैं चलता हूँ, क्योंकि मेरी मम्मा बहुत परेशान हो रही होगी। टुन्नू रोते हुए बोला, जाओ बेटा जाओ। अंकल आप रो क्यों रहे हो? कुछ नहीं बेटा, तुम जाओ। ऐसे ही एक दिन कुक्कू घर से बाहर निकल रहा था, तभी उसकी माँ उससे बोलती है, कुक्कू बेटा आज मैं भी आपके साथ चलूंगी, मैं भी तो देखूं आप रोज रोज ये दाना पानी आखिर किसे देने जाते हो। ऐसा ना हो कि कोई पक्षी तुम्हें उल्लू बना रहा हो। फिर ranochidiya कुकू के साथ जाती है। टुन्नू बीमारी हालत में था, वह ranochidiya को देखते हुए बोला,
रानो, रानो तुम यहाँ?
फिर ranochidiya अपने बेटे से बोली, बेटा क्या तुम इसके लिए दाना पानी लाते थे? हाँ मम्मा, मैं इन्हीं के लिए दाना पानी लाता था। क्या आप इन अंकल को जानते हो? फिर ranochidiya रोते हुए बोली, जितना बेबस आज आपको ऊपर वाले ने किया है, उतना बेबस तो मैं भी नहीं थी जब आप मुझे और मेरे बेटे को असहारा छोड़कर चले आए थे। टुन्नू रोए जा रहा था, उसके मुंह से तो आवाज भी नहीं निकल रही थी।
बेटा, बेटा, अपनी माँ से कहो ना कि वह मुझे माफ कर दे।
मम्मा, मम्मा, क्या ये मेरे पापा हैं? हाँ बेटा, यही तुम्हारे पापा हैं। अब चलिए घर चलते हैं। कुक्कू बेटा, अपने पापा को घर ले चलो। फिर पापा चिड़िया अपने बेटे को गले से लगाकर रोए जा रहा था और वो अपनी की हुई गलती पर बहुत पछता रहा था, मगर अब गुजरा हुआ समय कहाँ लौट कर आने वाला था। प्यारे दोस्तों, आप इस कहानी को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हाँ, हमारे इस चैनल को जरूर subscribe करें। आपका धन्यवाद। सुंदरवन के जंगल में ranochidiya अपने पति और अपनी बेटी के साथ रहती थी। ranochidiya का परिवार बहुत ही गरीब था। एक रात ranochidiya का पति कुछ बीज लेकर घर आता है, जिसे देखकर ranochidiya बोलती है, अरे ये क्या आप उठा लाए हैं, क्या है ये?
अरे रानो, ये आम के बीज हैं। इन बीजों को हम अपने घर के पास ही बो देंगे, जिससे हमें मुफ्त में ही आम खाने को मिल जाया करेंगे।
पापा, मैं आम जरूर खाऊंगी। मेरे दोस्त ने मुझसे बताया था कि आम बहुत ही मीठे होते हैं। और फिर अगले ही दिन पापा चिड़िया और मम्मा चिड़िया उन आम के बीजों को अपने घर के पास ही बो देते हैं। और बीज बोने के बाद जब भी ranochidiya फ्री होती तो वह उन बीजों में पानी दे दिया करती थी। ऐसे ही करते करते कुछ ही दिनों में आम के छोटे-छोटे पौधे निकल आते हैं। गुड़िया उन पौधों को देखकर बहुत ही खुश हो जाती है और जल्दी से घर जाकर अपने मम्मा को बताती है, मम्मा मम्मा, हमारे आम के पौधे निकल आए हैं। गुड़िया की बातें सुनने के बाद मम्मा चिड़िया बहुत ही खुश हो जाती है। फिर एक दिन पापा चिड़िया जंगल से दाना लाने के लिए जाता है कि एकदम से मौसम खराब हो जाता है। फिर पापा चिड़िया तूफान से बचने के लिए एक पेड़ के ऊपर जाकर बैठ जाता है।
ये तूफान तो बहुत तेज है, ऐसा तूफान तो जंगल में पहले कभी नहीं आया था।
तो वहीं दूसरी तरफ मम्मा चिड़िया अपने पति को लेकर बहुत ही परेशान थी। फिर rano chidiya अपनी बेटी गुड़िया से बोलती है, गुड़िया बेटी, तुम्हारे पापा न जाने किस हाल में होंगे, मुझे तो उनकी बहुत ज्यादा चिंता हो रही है। और कुछ ही समय बाद तूफान थम जाता है और rano chidiya के दरवाजे पर दस्तक होती है। और जैसे ही ranochidiya दरवाजा खोलती है तब वह देखती है कि उसका पति खून से लथपथ है। हे भगवान, ये आपको क्या हो गया? आपके सिर से तो खून निकल रहा है। पापा चिड़िया की ऐसी हालत को देखकर ranochidiya बहुत रोने लगती है। फिर पापा चिड़िया दर्द से कराहते हुए बोलता है,
मेरे सिर पर चोट लग गई है, मैं बहुत ही मुश्किल से यहाँ तक पहुँचा हूँ।
फिर ranochidiya भागे भागे कबूतर डॉक्टर के पास जाती है। पापा, आपको कुछ नहीं होगा, मम्मा कबूतर डॉक्टर को लेने गई है।
गुड़िया, मेरी बेटी, मेरी सांसें रुक रही हैं। बेटी, तुम अपने मम्मा से कहना कि वह अपना और तुम्हारा अच्छे से ख्याल रखे, और तुम भी अपनी मम्मा का ख्याल रखना और उन्हें ज्यादा तंग ना करना।
ऐसे ही कहते कहते पापा चिड़िया की मृत्यु हो जाती है। ranochidiya जब कबूतर डॉक्टर को लेकर अपने घर आती है तब वह देखती है कि उसका पति तो मर चुका है। वह यह देखकर जोर-जोर से रोने लगती है। कबूतर डॉक्टर ranochidiya को चुप कराने लगता है।
चुप हो जाओ ranochidiya, इस तूफानी बारिश में बहुत से पक्षियों की मौत हो गई है, अब रोने से कुछ नहीं होगा, तुम अपना और अपनी बेटी का ख्याल रखना।
ऐसा कहकर कबूतर डॉक्टर वहाँ से चला जाता है। ऐसे ही एक दो दिन बीत जाते हैं और ranochidiya के घर से धीरे-धीरे भोजन का दाना भी खत्म हो जाता है। गुड़िया, मेरी बेटी, खाने के लिए रसोई में एक भी दाना नहीं है। अब मुझे बाहर जाकर काम ढूंढना होगा ताकि मैं घर को चला सकूं। मम्मा, मेरी स्कूल की फीस भी आ गई है। टीचर ने बताया है कि अगर हमने फीस जमा नहीं किया तो मुझे स्कूल से बाहर निकाल देंगे। फिर मम्मा चिड़िया काम ढूंढने के लिए घर से निकल जाती है। तभी उसे रास्ते में लाली तोती मिलती है। इसे देखकर ranochidiya बोलती है, अरे लाली, मेरी सहेली, मैं कोई काम करना चाहती हूँ, आप ही बताइए ना कि मैं क्या काम करूँ।
अरे चिड़िया, मेरी सहेली, तुम्हारे आम पककर तैयार हो गए हैं। तुम ऐसा करो कि आम तोड़कर जंगल में बेच दिया करो, आम बेचकर तुम्हें अच्छा खासा मुनाफा हो जाएगा।
ranochidiya को अपनी सहेली की बात पसंद आती है और वह जल्दी से जाकर अपने आम के पेड़ से आम तोड़ने लगती है। आम तोड़ने के बाद ranochidiya अपनी बेटी गुड़िया से बोलती है, गुड़िया बेटी, तुम घर जाकर अपनी पढ़ाई करो, तब तक ये आम मैं जंगल में बेच कर आती हूँ। फिर गुड़िया दो आम लेकर अपने घर चली जाती है और ranochidiya जंगल में आम बेचने लगती है। ऐसे ही शाम हो जाता है, लेकिन ranochidiya के सिर्फ कुछ ही आम बिक पाते हैं और बाकी बचे हुए आम को लेकर ranochidiya अपने घर चली जाती है। घर जाकर ranochidiya अपनी बेटी से बोलती है, बेटी, न जाने पंछियों को हमारे आम पसंद नहीं आए, शाम तक केवल एक किलो ही आम बिक पाया है। मम्मा, अगर पंछियों को आपका आम पसंद नहीं आया तो उन्हें आपके आम वाली आइसक्रीम जरूर पसंद आएगी। बेटी, तो क्या हम आम की आइसक्रीम बनाकर बेचें? हाँ मम्मा, बच्चे और बड़ों को आपकी आम वाली आइसक्रीम बहुत पसंद आएगी। ऐसे ही मम्मा चिड़िया बाजार जाकर थोड़ा सा दूध लेकर आती है और रात भर आम की आइसक्रीम बनाती रहती है। ऐसे ही सुबह हो जाती है। फिर जब गुड़िया आम की आइसक्रीम को देखती है तब वो अपने मम्मा से बोलती है, मम्मा, आप रात भर जागकर आम की आइसक्रीम बनाई है, तो आप ऐसा करें कि आप दिन भर आराम करें, ये सभी आइसक्रीम को मैं जंगल में बेच कर आती हूँ। अपने बेटी गुड़िया की बात सुनकर मम्मा चिड़िया आराम करने लगती है। फिर गुड़िया चिड़िया जंगल में जाकर मैंगो आइसक्रीम बेचने लगती है। मैंगो आइसक्रीम को देखकर मिट्ठू तोता वहाँ पर आता है। वह एक आइसक्रीम खरीद कर खाता है। आइसक्रीम खाकर मिट्ठू तोता बोलता है,
अरे वाह वाह, क्या आइसक्रीम है, मुंह में डालते ही पिघल गई। ऐसी आइसक्रीम खाकर तो मजा ही आ गया। मैंने तो पहली बार ऐसी आइसक्रीम खाई है।
कुछ ही देर में गुड़िया के पास आइसक्रीम खाने वालों की भीड़ लग जाती है और थोड़ी ही देर में गुड़िया के सारे मैंगो आइसक्रीम बिक जाते हैं। सभी आइसक्रीम को बेचकर गुड़िया चिड़िया अपने घर चली जाती है। गुड़िया चिड़िया को देखकर ranochidiya बोलती है, गुड़िया बेटी, हमारी सारी मैंगो आइसक्रीम कहाँ है? मम्मा, थोड़े ही समय में हमारी सारी मैंगो आइसक्रीम बिक गई। अपनी बेटी की बातें सुनकर मम्मा चिड़िया को यकीन नहीं हुआ। अरे बेटी, इतनी जल्दी हमारे सारे मैंगो आइसक्रीम बिक गए, लेकिन यह कैसे हो सकता है? मम्मा, ये लो पैसे, अब तो आपको विश्वास हो गया होगा ना कि हमारे सारे मैंगो आइसक्रीम बिक गए हैं। मम्मा, जंगल में सभी पंछियों को हमारी ये मैंगो आइसक्रीम बहुत पसंद आए। फिर वो माँ बेटी ऐसे ही मैंगो आइसक्रीम बनाकर बेचने लगती हैं। के बाद वह माँ बेटी खुशी भरा अपना जीवन जीने लगती हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका धन्यवाद।
एक बार की बात है, सुंदरवन के जंगल में चिड़िया अपने पति और अपनी सास के साथ रहा करती थी। चिड़िया की शादी को काफी समय बीत गया था, लेकिन अभी तक उसे कोई भी संतान की खुशी नहीं मिली थी। चिड़िया अपने पति और अपनी सासू माँ के साथ एक छोटे से घर में रहा करती थी। ranochidiya की सासू माँ बहुत अच्छी चिड़िया थी। उसने कभी भी अपनी बहू को यह महसूस नहीं होने दिया कि उसके कोई बच्चे नहीं हैं, बल्कि वो तो अपनी बहू को हमेशा तसल्ली ही देती थी।
माँ, मेरी शादी को कितना समय बीत गया है, अभी तक हमारे कोई भी बच्चे नहीं हुए और हमारा घर भी कितना सूना सूना लग रहा है।
पगली, ये तू कैसी बातें कर रही है? हमारा घर कहाँ सूना सूना है, हमारे घर की सारी रौनक तो तुमसे ही है। और तुम चिंता मत करो, एक दिन ऐसा आएगा कि हमारे घर में बच्चे ही बच्चे होंगे और वे बच्चे इतने शरारती होंगे कि हमसे संभाले नहीं संभलेंगे। ranochidiya की सासू माँ की यही बातें सुनकर उसे हमेशा हिम्मत मिलती थी। और दूसरी तरफ गोरी कौवी रहती थी, जो ranochidiya की सहेली होने का दिखावा करती थी।
चिड़िया, मेरी सहेली, अभी तक तुम्हारे कोई भी संतान नहीं हुई, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी सास तुम्हारे पति की कहीं और शादी कर दे। नहीं गोरी, मेरी सासू माँ ऐसी नहीं है, वो तो मुझसे बहुत प्यार करती है। उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरे बच्चे अभी तक नहीं हुए, वो तो मुझे हमेशा हौसला और हिम्मत ही देती है।
अच्छा मेरी सहेली, तो थोड़ा संभल कर रहना, कहीं तुम्हारी सास तुम्हारे पीठ पीछे छुरा ना घोंप दे। गोरी कौवी ऐसी बातें कर ही रही थी, तभी चिड़िया की सास पीछे खड़ी होकर सारी बातें सुन लेती है।
गोरी की बच्ची, तुम मेरी बेटी को मेरे खिलाफ कितना भी भड़काओ, लेकिन मेरी बेटी मेरे खिलाफ कभी नहीं होगी। और तुम अपना बताओ, तुम खुद तो अपनी सास के साथ दो दिन भी नहीं रह सकी। अपनी शादी के अगले ही दिन अपने पति के साथ नया घोंसला बना लिया। खुद के घर का तो पता नहीं और दूसरों के घर के बारे में ऐसी बातें करती हो। माँ, चले हम लोग घर पर चलते हैं, मैं आपके बारे में कभी बुरी बातें नहीं सुन सकती, आप मेरी माँ हो।
चिड़िया अपनी सासू माँ को लेकर अपने घर चली जाती है।
ये सास बहू की जोड़ी भी पूरे जंगल में सबसे अनोखी जोड़ी है।
फिर ऐसे ही कुछ समय बीत जाता है और एक दिन बैठे-बैठे चिड़िया को चक्कर आ जाता है और वह जमीन पर गिर जाती है।
अरे बेटा, जल्दी जा और डॉक्टर को बुला ला, पता नहीं मेरी बेटी को क्या हो गया है, वह जमीन पर कैसे गिर गई। माँ, कुछ नहीं हुआ है मुझे, आप चिंता ना करें। ऐसे कैसे परेशान ना हो मैं बेटा, ऐसे तो पहले कभी तुम्हें चक्कर नहीं आया।
फिर चिड़िया का पति जल्दी से बुलबुल डॉक्टर को बुलाकर आ जाता है। बुलबुल डॉक्टर जल्दी से चिड़िया का चेकअप करती है। बधाई हो, बधाई हो, आपकी बहू माँ बनने वाली है। बुलबुल डॉक्टर की यह बातें सुनकर चिड़िया की सास और उसका पति खुशी के मारे पागल हो जाते हैं।
देखा देखा बेटा, मैं ना कहती थी कि हमारे घर में बच्चों की फुलकारियाँ बहुत ही जल्द गूंजेगी। हाँ माँ, ये सब आपकी दुआओं की वजह से ही हुआ है।
फिर चिड़िया की सासू माँ अपने बेटे से कहती है,
बेटा, अब तुम्हें अपनी पत्नी का पहले से ज़्यादा ख्याल करना होगा और रोज़ तुम ताज़ा ताज़ा फल लेकर आया करना। मैं अपनी बेटी को अपने हाथों से जूस बना कर दिया करूँगी।
ठीक है माँ, मैं रोज़ाना ताज़ा ताज़ा फल लेकर आ जाऊँगा। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और फिर एक दिन चिड़िया के पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द होने लगता है।
माँ, माँ, मेरे पेट में बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, जल्दी से मुझे बुलबुल डॉक्टर के पास ले जाए।
बेटी, अभी तो अंडा आने का सही समय नहीं आया है, फिर ये तुम्हें दर्द क्यों होने लगा? फिर चिड़िया की सास और उसका पति जल्दी से चिड़िया को बुलबुल डॉक्टर के पास ले जाते हैं। बुलबुल डॉक्टर चिड़िया का अच्छे से चेकअप करती है। अरे, परेशानी वाली कोई भी बात नहीं है, आपकी बहू के पूरे सात अंडे आने वाले हैं, इसीलिए ही इसके पेट में इतना दर्द हो रहा है। बस आपको अपनी बहू का पहले से और भी ज़्यादा ध्यान रखना होगा।
हे भगवान, आपका शुक्रिया, आपने हमें एक साथ इतनी खुशियाँ दी, हमारा घर एक बार में ही खुशियों से भर दिया।
फिर वे सब घर पर आ जाते हैं।
बेटी, अब तुम्हें पहले से ज़्यादा ध्यान रखना है, तुम किसी भी काम को हाथ ना लगाना। मैं अभी जाके पूरे जंगल में मिठाई बांट कर आती हूँ।
फिर चिड़िया की सासू माँ पूरे जंगल में मिठाई बांटती है और सारे पक्षियों से कहती है कि उनके घर में पूरे सात बच्चे आने वाले हैं।